आपने औरा तो सुना ही होगा यह सभी सजीवों के पास औरा होता है औरा एक चुम्ब के परवाब होता है जो कि सजीव के आस पास होता है जब हमें किसी को जानना हो या समझना हो तो औरा हमें समझाता है किस तरह का सजीव है और किस तरह की उसकी बनावट है हमें औरा से ही पता चलता है कि वह इंसान चूर बोल रहा है या पिर वह किसी मुखोटे के वह पीछे अपना चेहरा चुपाए बैठा है तो आज हम जानेंगे औरा की विशेस्ता और औरा क्या है उसके बारे औरा सरीफ सरीफ की अंदर इक्षाओं की जागरिती के बारे में भी हमें बढ़ता है औरा ही हमें बताता है किस तरह की प्रगती है और किस तरह का वैक्ती है कि उसकी एक्षाय किस प्रकार की होगी औरा से ही हमें पता चलता है कि इनसान की एक्षाय किस प्रकार से जागित हो सकती है औरा व्यक्ति के विचार की विशेस्ता भी बताता है, कहते हैं औरा हमारे सरीर के भार पर नारंगी कलर की एक उजाली सी रोश्णी नजर आती है, वही औरा है, वहें जितनी जादा तेज होगी और जितनी जादा परचिलित होगी तो इनसान उतना ही अध्यार्मिक और उतना प्लू कि औरे नजर आती है तो समझ लिजय के विधारती है और उसके पर पड़ाई का पहुँचादा बोज है या फिर किसी ने अपना प्यार अभी अभी खोया है तो इसी वज़ाँ से ऊपर पीले कलर की औरे की लाइन नजर आने लगती है औरे की लाइन समझ में आता है कि तो उस वेक्ते के पास कितना दबाव हैं और कितना ग्यान हैं अध्यात्मिक है या वेक्ती जादा ही डिप्रेशन में हैं यह सिर्फ औरा से ही पता लगा सकते हैं अगर किसी वैक्ति के काले कलर की औरा नजर आती है तो इसका मतलब है कि वह पिसाचों में घिरा हुआ है और उसे किसी ना किसी बात का डर रहता है वह चाहता है वह इच्छा उसकी पूरी नहीं हो पाती और यह काले रंग की औरा की लई यही बताती है कि इनसान बहुत डरा हुआ औ घबराया हुआ रहता है बेचेनी है उसके दिल में ये है औरे की विशेस्ता है विशेस्ता उसके औरे की कलर से ही पता चलती है कि इनसान में क्या डर है और क्या विशेस्ता बता रहा है जो सी बैक्ति के उपा सिर्वर करर की औरे की लाइन नजर आते है तो इसका मतलब है कि वह बहु जादा अध्ध्यानी है बहु जादा ज्ञानी है और पडने में जादा तेघ है तो औरे की लाइन हमारी मिशेस्ता किस परकार बताती है चाहने है इस वीडियो से और मेरी वीडियो को लाइट, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें